आज मैं रेड लाइन फिल्म के मुरत पर पहुंची हूँ और मैं इस फिल्म के निर्देशक जो पवन पांडे जी है उनको अपनी सारी शुब कामनाय देने के लिए यहाँ पर आई हूँ आज कल अभी तो जैसे कि मेरे शोज वगेरे तो चलते रहते हैं प्लस जो मैंने भुझपुरी फिल्म के तीन फिल्मों के सौंग्स बाकी है जो अभी तेज सारी से अम लग शूट पे जाने वाले हैं हर हर महादेव की शूटिंग तेज सारी से करेंगे और तुही तो मेरी जाने रादा ये सब सारी चीज़ें जो थोड़ी थोड़ी फिल्मों का पूर्शन्स कह सकते हैं बाकी है उसका शूट्स वगेरे हैं वो करने वाले हैं जब से मैंने ये नियूस सुना आया ना सच में मेरा मन इतना दुखी हो गया है कि समझा में न या था कि इतने कमजोर क्यों हो जाते हैं लोग माना कि हाला ते ऐसे हैं लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि कोई भी सिचुएशन हुआ आप अपने आपको कमजोर मत कीजिए और मैंने सुना है कि अंजली बहुत ही ऐसी कमजोर लड़की बिल्कुल थी नहीं लेकिन शायद कुछ कारण हो गाने इसमें तीन चार गाने हैं औ ये अफ्वेशन कुछ थेम बेस्ट जो गाने जैसे आईटम है और कुछ सेट थेम है तो इस पर गाने है तो थेम से रलेटर जासे इसे क्यों स्टिकन की बिल्कॉर या इस स्पेशल सॉंग कुछ जैसा नहीं है तो बहुत रियलिस्टिक जो है चल लाए है तो उसीक जीसे पूरे टीम को मैं बहुत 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 बधाई देना चाहता हूँ इस फिल्म के निर्देशक कॉन पांड़े जी की थी जो पिछले बास रिलीफ हुई थी तो उसी में आप देखते हैं अभी कास्टिंग चल रही है तो आगे देखते हैं और बहुत बहुत बधाई हमरे नि पांड़े जी इन सब को बधाई हो और युवाब वर्क जूड रही है और एक अच्छे कॉंसेट पर काम करना जहां तक पांड़े जी ने बताया कि रेड लाइन एक आरपार की कहानी है मतलब उत्तर पर इसके पॉलिटिकल और जहां तक क्या पोस्टर देख सकते हैं कि तो अच्छा तिन्हों बनाते हैं मैं अपने काने के बारे में बात कर सकता हूं कि अपी डारेक्टर साब मेरे साथ में है मेरा जो ट्रैक है एक सिट्वेशनल साड सॉंग है जहां तक फिल्म का सवाल है फिल्म एक पॉलिटिकल ग्राउंड पर बनी है तो उसमें कोई सिट्वेशन आई होगी मुझे मुझे के जादा स्कॉप वैसे नहीं होता है इसी फिल्म में लेकिन आपने गाने डाले हैं उसमें और फिल्म को ज्यादा एंटेटेनिंग बनाया है ताकि दर्शकों को और मजा आया देखने में और गाना सुनने में और इन्हों ने इसके पहरे में मुझे बना चुक हो जो रनेती है मेरी ऐसे ही बेश्ट है कि जो नर पर वही है जैसे अनुराग जी का जोनर है मेरा जोनर है वो सेम जोनर है इस टारकाश में राहूल आजना है जो एफटी आई से हैं और यह इसकी थीस्री मूवी होगी है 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 हिरो ने फाइनल है साउट की है वो काजल करके नहीं है इंटर्डूजिंग तो इसे लोग सोच रहे हैं लाल लकीर तो यह जैसे एक लकीर खीज दी थी उसमें हंदुस्तान पाकिस्तान को बाटने के लिए वैसे आज समाज में भी ऐसा कुछ हो रहा है तो उसको ले कि आफका बेस है और पॉलिटिकल हो गई वाई है तो लगता है कि यह वाई होनी चाहिए किसकी वाईस होनी चाहिए मैच करते हैं तो दिमाग पे आया तो मैंने को कॉल किया और एकसेप्ट किया बहुत अच्छा लगा है इंका नहीं को धने बाद देना जाता हूं कि हाँ गाने के लाइने मेने अभी गाया ती थी लेकर नभी जैसे आज जो कुछ भी मद्दब पर्देस में देखा जा रहा है जो कुछ भी चल रहा है तो उसको देखते वे ऐसा लगा कि यहां कुछ ऐसी कुछ ऐसा मैसिज देना चाहिए जो हमारी पिच्चर से लोगों तक पहुचे में से यही जो भी लोग अगर आज लोगों के साथ हो रहा है जो लोग देख रहे कि जाने अनजाने में जो कुछ भी घल्तियां हो और यह मैसेज में केससा पॉलिटिक्स चल रहा है तो वह इसमें बताएं गहीं जो आजकल चल रहा है योगी सरकार तो किसमें क्या योगी के बारे में तो ऐसा कुछ भी नहीं है योगी जी तो हमारे बहुत अच्छा काम कर रहे हम आपर सब सही चल रहा है मापर कुछ है जो हिंदू मुस्लिम करते हैं तो वो तो कोई उनका तो कोई बेस ही नहीं कोई लेवल ही नहीं है बाकी तो सब सही चल रहा है सूप मद्य परदेश में किया जाएगा बरसाद बाद ये शूट शुरू होगा तो उसके लिए मिनिमाम फिर भी आट मंट्स हमारे को टाइम लगेगा करते हैं